फ्रेंड्स 36 एपिसोड में आपका मैं स्वागत करता हूँ। और आज मैं आपसे कुछ जो इकोनॉमी के बारे में बात करना चाहूँगा और ये फाइनेंशियल ईयर 23-24 जो आगे बढ़ रहा है तो आज अच्छे मानसून को देख के मेरा मन हुआ कि मैं कुछ आप लोगों से बात कर सकूँ। और मानसून पूरी तरह अच्छी तरह से इंडिया में आज आ, आ चुका है और ट्वेंटी ट्वेंटी स्टेट्स में तो कम से कम आज देखिए बारिश ज़्यादा ही हो रही है। और अभी डेफिसिट अभी देखेंगे थर्टी जून तक शायद टेन परसेंट हार्डली टेन परसेंट कोई लास्ट ईयर से डेफिसिट पे रहे, बाकी मानसून बहुत अच्छा आ गया, जो कि बहुत बड़ा डर था इस बार। तो आप आप ये जानते हैं कि जैसे ही मानसून अच्छा आता है और वो इकोनॉमी को कैसे इम्प्रेस करता है। तो आप देखिए उस मानसून की खबर सुन के ही आज फिच ने कहा कि जो इंडिया का जीडीपी टारगेट हम लोग ने सिक्स परसेंट किया था ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी फोर के लिए, वो आज सिक्स पॉइंट थ्री परसेंट कर दिया उन्होंने। और जबकि देखिए अच्छी से अच्छी इकोनॉमी चाइना को मानते थे तो चाइना का जो उन्होंने 4.4 टू 5 परसेंट का अनुमान लगाया है, अभी 6 परसेंट से उसको डाउनग्रेड किया है। तो इंडिया के लिए एक बहुत अच्छी बात है ये, क्योंकि यहाँ का जीडीपी जिस तरह से परसेंटेज वाइज बढ़ेगा तो हमारे देश में ये उन्नति हो रही है। और आप देखिए स्टॉक एक्सचेंज में भी आज तेज़ी है, करीब 0.5 परसेंट ये अप ही चल रहा है स्टॉक मार्केट। जैसे सेंसेक्स 63,752 के करीब है और निफ्टी 18,925 के करीब है, जो कि 0.57 परसेंट ऊपर है। और ऑयल का प्राइस सबसे अच्छा बेनिफिशियरी इंडिया जो जिस चीज़ से हो रहा है वो है ऑयल प्राइसेस, जो आज 72 डॉलर पर आ चुका है। 72 डॉलर ब्रेंट है और 68 डॉलर नाइमेक्स है। तो इससे ये पता चल रहा है कि जो चाइना में डिमांड कम हो रही है, चाइना की जो ऑयल की डिमांड है वो कुछ कम हो रही है और रसिया अपना ऑयल काफ़ी मात्रा में बेच रहा है, जिससे ऑयल के प्राइस स्टेबलाइज्ड है। और ये इंडिया के लिए सबसे बड़े सबसे सबसे बड़े जो आज प्रॉफिट की बात है इंडिया के लिए वो यही है कि ऑयल का प्राइस कम होना। और अब आप देखेंगे कि जैसे गोल्ड है वो भी आज बहुत अच्छे प्राइस पर है। गोल्ड का प्राइस भी पहले बीच में काफ़ी बढ़ रहा था, वो भी आज 58,159 है और सिल्वर भी 69,470 के रेंज में है, जो कि बहुत स्टेबल प्राइस है। इस पर बाइंग की जा सकती है, ये बहुत अच्छा प्राइस है आज की डेट में। और इससे ये भी पता चल रहा है कि इंडिया में जो ग्रोथ हो रही है, जो डिमांड आ रही है, जो बढ़ रही है, वो स्टेबल है। और डॉलर भी 82 के करीब है। तो डॉलर 82 करीब होने से जो आप आज इंपोर्टर्स हैं उनको भी फ़ायदा है और जो एक्सपोर्टर है उनको बहुत अच्छा फ़ायदा है। तो आज कम से कम जो लोकल मैन्युफैक्चरर है उनको अपना प्राइसिंग बहुत अच्छा मिलेगा डॉलर 82 रहने से। और आज इंपोर्ट्स भी जो हो रहे हैं उसके ऊपर कोई इतना बड़ा नुकसान नहीं होगा, ये प्राइसिंग बहुत अच्छी है और 82 डॉलर एक आज स्टेबल प्राइस माना जा रहा है।
और आप देखिए, जैसे मैंने आपको बताया था जीडीपी के बारे में 22-23 में 7.2 परसेंट जीडीपी टच किया इंडिया ने। और अब ये जो फोरकास्ट है, आपको बताया 6.3 परसेंट पे आ रही है तो ये कोई कम नहीं है, ये पुराना करेक्शन है। तो इसके ऊपर अभी जीडीपी भी अच्छी चल रही है और अभी देखिए नए मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स में इस जीडीपी को देख के आज टेस्ला, एप्पल एप्पल भी काफ़ी एक्सपेंशन कर रहा है और टेस्ला भी ये साल के एंड में इंडिया में आ जाएगा। प्लस जो सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरर्स है, उनमें भी कई कंपनीज इंडिया में आ रही है और वो एक बहुत बड़ा बूस्ट देगी इंडियन इकोनॉमी को और बहुत एक टेक्नोलॉजी के हिसाब से और दूसरी तरफ से हमारी जो इकोनॉमी है बहुत तेज़ी से आगे बढ़ेगी, एम्प्लॉयमेंट भी काफ़ी जनरेट हो गए। स्किल्ड जो मैन पावर है इंडिया की, वो अब बाहर नहीं जाके मेरे हिसाब से यहाँ पर उनको अभी शॉर्टेज भी चल रही है इंडिया में स्किल्ड मैन पावर की, उसको कवर अप करेगी। और अब आप देखिए एक छोटा सा एग्जांपल देखिए कि जो पहले पाकिस्तान और चाइना का डर था कि भाई ये लोग इंडिया के ऊपर कभी भी इंडिया को परेशान करेंगे, वार की तरफ जाएंगे, तो दोनों की इकोनॉमी आज बैठ रही है। आज पाकिस्तान की हालत तो ये है कि वो एक डॉलर का उनका जो पाकिस्तानी रुपीज़ है टू एटी फाइव रुपीज़ करीब है, जो कि काफ़ी एबनॉर्मल है। और ऐसे ही जैसे आप देखेंगे टर्की का दो साल पहले उनका जो लीरा था वो एक डॉलर में छः करीब आता था, आज की डेट में वो पच्चीस करीब हो गया, एक डॉलर में पच्चीस लीरा हो गया। तो इसका मतलब वहाँ भी काफ़ी ये डिवैल्यू हुआ है उनकी करेंसी, और ये उनकी बैड पॉलिसीज या इकोनॉमिक पॉलिसीज जो उन्होंने डिसीजंस लिए उसके लिए हुआ है। अब वो उनको ऐसा वो बच बच पाना भी बहुत मुश्किल है और ये इंडिया के लिए सपोर्टिव नहीं थे ये कंट्रीज। इन कंट्रीज में जो आज इनका डिवैल्यूएशन हो रहा है उससे इंडिया की इंडिया की करेंसी को फ़ायदा होगा। और अब अब आगे हम जैसे भी बात करेंगे कि वार थ्रेट्स जैसे नहीं है हमारे इंडिया में, तो अब इंडिया की हर चीज़ में जो डिफेंस में जो एक्सपेंडिचर था एक हद तक कुछ कंट्रोल होगा और वो पैसा सारा इंफ्रास्ट्रक्चर में आएगा। और इंफ्रास्ट्रक्चर का जो डेवलपमेंट आज हो रहा है, रोड का, टनल्स का, एयरपोर्ट्स का, वो बढ़ते ही जाएगा। आज एयरपोर्ट्स भी अपने देखेंगे तो 150 एयरपोर्ट्स इंडिया में ऑपरेटिव हो चुके हैं, जिससे अब इनके पास एयरक्राफ्ट्स कम हो गए, एयरक्राफ्ट्स अभी अवेलेबल नहीं है। तो अभी भी गवर्नमेंट ने डिसीजन लिया, कई प्राइवेट एयरलाइंस के थाउजेंड एयरक्राफ्ट्स इंपोर्ट कर रहे हैं। अब आप सोचिए जब थाउजेंड एयरक्राफ्ट्स इंपोर्ट होंगे तो उनको इधर बिजनेस में लगेंगे ही, सारे के सारे यूज में आएंगे और उससे टूरिज्म बहुत बढ़ेगा। टूरिज्म सेक्टर में होटल्स सबसे ज़्यादा है, जो आज होटल्स हैं उनकी भी डिमांड बहुत बढ़ेगी। और इससे क्या होगा कि होटल्स की डिमांड के साथ जो उनके कॉरस्पॉन्डिंग जो भी जितने भी सारे दूसरी एंसिलरी यूनिट्स चलती हैं वो भी काफ़ी आगे बढ़ेगी। और एफएमसीजी सेक्टर है वो सब है, वो भी काफ़ी आगे बढ़ेगा। और आप देखें जैसे भी अभी ये हमारे जो एग्रीकल्चर की रिपोर्ट आती है, एग्रीकल्चर इस, इस साल बम्पर क्रॉप लेने की उम्मीद है, उससे भी एफएमसीजी सेक्टर वगैरह काफ़ी बढ़ेगा। तो अभी मैं जनरलाइज सेक्टर में आपसे बात करूं तो सीमेंट तो जैसे इंफ्रास्ट्रक्चर का बोलते तो सीमेंट की डिमांड बहुत बढ़ेगी, सीमेंट की इंडस्ट्री बहुत अच्छी चलेगी। आयरन की जो डिमांड है वो इंडिया में ऑलरेडी है ही उतनी, और कैपेक्स भी जो बढ़ रहा है इंडिया में उससे आयरन की डिमांड भी बढ़ेगी। और अभी अपने देखेंगे कि जैसे डिफेंस प्रोडक्शन बढ़ रहा है, जो हम एक्सपोर्ट के लिए कर रहे हैं ना, अपने यूज के लिए अलग बात थी, अब हम ये जो डिफेंस का प्रोडक्शन कर रहे हैं ये हम सारा एक्सपोर्ट के लिए कर रहे हैं। तो एक्सपोर्ट के लिए जब आप डिफेंस का प्रोडक्शन करोगे तो उससे फॉरेन एक्सचेंज भी आएगी और आपको खुद के ऊपर एक कॉन्फिडेंस भी क्रिएट होगा कि हम इतना ये सारे के सारे इक्विपमेंट बना सकते हैं और शॉर्टेज नहीं होगी। जब कभी वार का टाइम भी आएगा तो आपके पास इक्विपमेंट की शॉर्टेज नहीं आएगी। आज रसिया क्या फेस कर रहा है, रसिया में आज मिसाइल्स भी नहीं है, उनकी मिसाइल्स खत्म हो रहे हैं, वो दूसरे देशों से मंगाने की सोच रहे हैं क्योंकि उनकी उतनी वहाँ कैपेसिटी बनाने की इतनी ज़्यादा नहीं है। टेक्नोलॉजी में एडवांस्ड है पर बनाने की ज़्यादा कैपेसिटी नहीं है जो कि यूज़ हो रही है। तो इंडिया को इसमें सेल्फ रिलायंट होना भी जरूरी था और वो इंडिया उस कदम पे चल रहा है। अब, अब उसके बाद हम देखेंगे जैसे कि हाउसिंग है इंडिया में, हाउसिंग का डेवलपमेंट इस बात को इंडिकेट करता है कि अभी मई जो ये लास्ट महीना गया था मई का, उसमें आप देखेंगे कि पूरा जो महाराष्ट्र में जो हाउसिंग के लिए जो टैक्स कलेक्शन होता है वो मई में हाईएस्ट था, बॉम्बे में तो हाईएस्ट था उसका। इसका मतलब हाउसिंग की डिमांड भी अच्छी आ रही है और लो कॉस्ट हो चाहे लग्जरियस हो जो भी हो, उसमें लग्जरी में भी वो काफ़ी उस, हाउसिंग की डिमांड आ रही है और वो बिक रहे हैं, बड़े-बड़े प्रोजेक्ट्स भी काम कर रहे हैं। और अब इससे सबसे देखिए जो हाउसिंग डेवलप होती है उसमें देखिए टाइल्स इंडस्ट्री है, सैनिटरी वेयर है, इवन हाउस वायरिंग केबल्स है, ये सब की भी डिमांड काफ़ी आती है। तो ये भी सब सेक्टर अच्छा चलने की उम्मीद है। तो आपको ओवरऑल अपने देखेंगे कि फाइनेंशियल ईयर 23-24 इंडिया के लिए बहुत अच्छा रहने वाला है और जो जीडीपी की फोरकास्ट है वो भी होगी three trillion three trillion dollars की जो इकोनॉमी का है वो भी होगा। और इवन जो हम अपनी खुद की ऑयल, ऑयल का जो प्राइस कम है उसका भी बहुत फायदा हमको मिल रहा है। और जो सोलर एनर्जी इंडिया डेवलप कर रही है, तो आज जो 85% ऑफ एनर्जी जो हम लोग इंपोर्ट कर रहे थे बाहर से, आज सोलर एनर्जी उसको कवर करेगी। और इवन एथेनॉल जो यूज कर रहे हैं ब्लेंडिंग में 10%, ये सारा अपना इंपोर्ट जो इंपोर्ट की जो क्वांटिटीज है उसको 70% पे ले आएगी और इतना हमें बेनिफिट इससे मिलेगा। तो आगे जाके जो ऑयल के प्राइसेस भी है थोड़े बढ़े भी तो हमको कुछ इतना फर्क पड़ने वाला नहीं है। तो हमें इस गवर्नमेंट का आभार भी मानना चाहिए कि गवर्नमेंट ने बहुत अच्छे काम किए हैं और फॉरेन की जो डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट है वो भी अच्छी आ रही है। और जीएसटी कलेक्शन जो देखा हमने अप्रैल में 1.87 लाख करोड़, मई में 1.57 लाख करोड़ समथिंग और अभी जून में और अच्छा कलेक्शन आने की उम्मीद है। तो ये जो डेढ़ लाख करोड़ के ऊपर जितना भी कलेक्शन आ रहा है वो सरप्लस हमारे लिए कंट्री के लिए बहुत फ़ायदा है और उसमें ये इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट भी सारे टाइम पे कंप्लीट होंगे। वो बहुत ज़रूरी है टाइम पे कंप्लीट होना और देश में कोई भी ऐसी कोई संकट आए, कुछ आए तो हमारे पास फंड्स काफ़ी अवेलेबल है। तो आज मैं आपसे यही उम्मीद करूंगा कि आप ये ओवरऑल इकोनॉमी की सब पूरी चीज़ जब देखेंगे तो आज ये हमें अच्छा लग रहा है, हर फैक्टर दिखा रहा है कि भाई इसमें इकोनॉमी में दम है आज इंडिया में और ये प्रोग्रेसिव है और इससे आगे फ्यूचर बहुत बढ़िया है। इसी के साथ आज मैं अपनी ये एपिसोड ख़त्म करता हूँ। Thank you very much.